नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल keystosuccess में। आज हम हिस्ट्री के बौद्ध धर्म का जो टॉपिक है फाइव मार्कर देखेंगे, जिसमें पचास से सौ शब्दों में आंसर लिखा जाना है। और इस वीडियो में हम फाइव मार्कर के जितने क्वेश्चन बन सकते हैं, इलेवन मार्कर के जितने क्वेश्चन बन सकते हैं उसको बना देंगे। इसके पहले थ्री मार्कर बौद्ध धर्म के जो प्रश्न थे वो हमने कंप्लीट करा दिए गए, आप वो जा करके देख सकते हैं। और आप सभी को पता है कि हिस्ट्री एक ऐसा टॉपिक है, ऐसा सब्जेक्ट है जो कि सभी एग्जाम में जहाँ जहाँ मेंस में आंसर राइटिंग करनी पड़ती है वहाँ पर पूछा जाता है। तो आपको M P P S C के तो मतलब आपको ऑल स्टेट पी सी एस में तो काम आएगा ही आएगा और यू पी एस सी में भी काम आएगा। तो आप एक बार वीडियो को जरूर देखिए, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत के ऊपर लिखना है टिप्पणी। ठीक है, फाइव मार्कर के हिसाब से आपको सौ शब्दों में या पचास से सौ शब्दों के बीच में लिखना है। ठीक है, तो एग्जैक्ट तो फिफ्टी वर्ड्स में लिखना है, लेकिन यहाँ पर आपको हंड्रेड वर्ड्स में बताया जा रहा है। हंड्रेड वर्ड्स में इसलिए बताया जा रहा है कि इन्फॉर्मेशन आपको थोड़ी ज़्यादा पता होना चाहिए, और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अगर पता होगी, ज़्यादा फैक्ट पता होंगे तो क्या आप उसको फिफ्टी मार्क्स में, फिफ्टी वर्ड्स में आसानी से लिख पाएंगे। ठीक है, तो इससे समझ लीजिए कैसे क्या लिखेंगे, भूमिका, फिर उसके बॉडी में क्या लिखेंगे और उसका निष्कर्ष कैसे बनाएंगे। तो इसकी भूमिका बनाई गई है, महात्मा बुद्ध ने अपने धर्म में सामाजिक, आर्थिक, बौद्धिक, राजनीतिक स्वतंत्रता एवं समानता की शिक्षा दी। बौद्ध धर्म मूलतः अनीश्वरवाद, अनात्मवाद, क्षणिकवाद पर आधारित है। तो इसमें आपने विभिन्न क्षेत्रों में जो बुद्ध की शिक्षाएं थी उसके बारे में बताया और उनके जो सिद्धांत हैं उसके बारे में बता दिया इंट्रो में। ठीक है, अब इसके सिद्धांत जो भी थे उसके बारे में थोड़ा एक फ्लो चार्ट बना दिया आपने, तो उसके बारे में बता दिया फ्लो चार्ट में कि भाई आर्य सत्य, चार आर्य सत्य, अष्टांगिक मार्ग, मध्य मार्ग, त्रिरत्न, दस शील। ठीक है, अब इसके अंतर्गत आप ऐसा टेबल का फॉर्म बना सकते हैं और उसके अंदर एक एक दो दो लाइन लिख सकते हैं, जिसमें चार आर्य सत्य में लिख सकते हैं कि दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, ये चार इसके सिद्धांत हो गए। ठीक है, चार आर्य सत्य हो गए। ठीक है, इसके बाद क्या है, इसके बाद आपको बताना है अष्टांगिक मार्ग। ठीक है, तो अष्टांगिक मार्ग में आपको आठ मार्ग बताने पड़ेंगे निर्वाण के लिए। मोक्ष प्राप्ति हेतु उद्देश्य क्या था इसका, मोक्ष प्राप्ति हेतु बताया। ठीक है, तो इसमें आप समय करके आप सभी के सामने समय समय आता है तो आप समय करके डैश मार के आप कर सकते हैं कि सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, वाणी, कर्म, आजीव, व्यायाम, स्मृति और समाधि। अंतिम अवस्था क्या है, समाधि की अवस्था है मोक्ष की प्राप्ति में। नेक्स्ट है कि मध्यम मार्ग में क्या है कि विलासिता और मितव्ययता का त्याग करना। ठीक है, ये हो गया मध्यम मार्ग। नेक्स्ट क्या है, त्रिरत्न में क्या लिखेंगे कि बुद्ध, धम्म, संघ। ठीक है, ये इसके त्रिरत्न है। दस सिल में आपको क्या, दस सिल में आपको क्या लिखना है, जो दस सिद्धांत थे इसके कि कैसे आप इनके ऊपर चलकर शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत कर सकते हैं। सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, मद्य सेवन नहीं करना मतलब शराब ना पीना, ब्रह्मचर्य, असमय भोजन नहीं करना, सुखप्रद बिस्तर पर नहीं सोना, संगीत व नृत्य से दूरी रहना और स्त्रियों के संसर्ग से बचना। तो ये दस सील के सिद्धांत हो गए। अब ये बॉडी लिख दिया और अब इसको निष्कर्ष में आपको कंप्लीट करना है। तो क्या हो जाएगा कि अंततः स्पष्ट है कि बौद्ध धर्म किसी यांत्रिक कर्मकांड, पौराणिक अंधमान्यता पर आधारित नहीं था तथा इस धर्म का परम लक्ष्य निर्वाण की प्राप्ति है, जो उक्त सिद्धांतों का अनुसरण करके ही प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, तो ये आपका फ्रेमिंग हो गई कि कैसे आप एक क्वेश्चन लिखेंगे अगर जैसे इसके ऊपर आगे की बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत के ऊपर लिखना है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका नेक्स्ट है कि बौद्ध धर्म की लोकप्रियता के कारण बताना है। ठीक है, तो इसके बारे में देख लेते हैं कैसे निष्कर्ष बनेगा, कैसे भूमिका कैसे भूमिका बनेगी, कैसे बॉडी और कैसे निष्कर्ष आएगा। ठीक है, तो आज की डेट में तो आपको पता है कि इन्होंने क्या किया है कि सिर्फ दस ही लाइन कर दी है। जैसे मान लीजिए इतनी ही लाइन होती है और इतनी लाइन में आपको डिस्क्राइब करना है। ठीक है, लेकिन उसका कोई भरोसा नहीं है, आयोग आपको जो दस ग्यारह लाइन दे रहा है उससे बढ़ा करके एक पेज भी कर सकता है। जैसे कि आपने दो हज़ार उन्नीस का जिसने मेंस दिया उसको समझ में आ गया होगा कि इन्होंने चौदह लाइन्स का कर दिया था। ठीक है, कि आंसर राइटिंग इतने में करना है, फिर इसको बढ़ा करके आपको सीधा एक पेज दे दिया था। तो लोग कंफ्यूज हो गए थे कि अब आधे पेज में लिखे या पूरे पेज में लिखे। तो जिन लोगों ने भी पूरे पेज में लिखा है उनको फायदा होगा क्योंकि उन्होंने पूरा पेज दिया है ना। ठीक है, तो इसको अपन एक पेज के हिसाब से ही लिख के चलेंगे। ठीक है, क्योंकि आयोग क्योंकि आयोग का कोई निर्धारित नहीं रहता है। तो चलिए आज इसको देख लेते हैं क्या है। तो इसमें क्या क्या लिखेंगे आप। सबसे पहले इसमें लिख दिया आपने कि बौद्ध धर्म छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व धार्मिक आंदोलन के रूप में उत्तरी भारत में परिणित हुआ। बौद्ध धर्म की लोकप्रियता का कारण अग्रलिखित बिंदु पर आधारित है। तो इसमें देख लेते हैं कौन कौन से बिंदु है। अब इस फ्लो चार्ट को आप कैसा भी बना सकते हैं, इसमें ऐसा बना दिया गया है या फिर है ना ऐसा सर्कल बना करके भी आप ऐसा ऐसा बता सकते थे। तो एक एक पॉइंट लिखना है या फिर टू the point लिखना है। तो देख लेते हैं इसमें बौद्ध धर्म की लोकप्रियता के कारण में पहला क्या लिख देंगे। इसमें लिखेंगे कि आकर्षक व्यक्ति मतलब बुद्ध बुद्ध का व्यक्तित्व। सिद्धांत देख लेते हैं कि भाई सरल, व्यवहारिक, सुबोध व अनुकूल सिद्धांत था। दार्शनिक विचारों के स्थान पर शुद्ध आचरण पर बल दिया गया था। ठीक है, दार्शनिक विचार उस समय के जो जनता थी उन्हें उतना समझ में नहीं आता था कि मोक्ष क्या होगा, है ना, और जीवन कैसे जिए जीना जाना चाहिए। तो उसके स्थान पर शुद्ध आचरण पर बल दिया था इन्होंने। नेक्स्ट है कि इसके बाद क्या है, अनुकूल वातावरण, रूढ़िवादिता कर्मकांड का त्याग करने की बात कही, रहस्यवाद पुजारी और पुरोहितों से क्षुब्ध व्यवस्था का खंडन किया। ठीक है, जनभाषा देख लेते हैं कि जनभाषा कैसी थी। जनभाषा थी तात्कालिक भाषा पाली में दिया। पहले क्या प्राकृत में चल प्राकृत भाषा थी, फिर उसके बाद पाली आ गई, उसके पहले संस्कृत थी, तो जो कि बहुत कठिन थी। तो इन्होंने जो भी अपने उपदेश दिए वो पाली भाषा में दिए और जनमानस की भाषा थी वो पाली पहले से, इस वजह से इनकी लोकप्रियता का कारण बना। इसके बाद क्या है, क्षेत्रीय भाषा में उपदेश से जनाकर्षण। ठीक है, क्षेत्रीय भाषा थी पाली, जैसा कि आपको बताया। नेक्स्ट है कि विदेशों में प्रचार प्रसार किया गया, मध्य एशिया, चीन, जापान, बर्मा, तिब्बत, ये सब आपको पता है कि बहुत सारे वहाँ के राजदूत आए उनके माध्यम से या फिर अपने पुत्र पुत्रियों के माध्यम माध्यम से भी इन्होंने प्रचार प्रसार किया, संघमित्रा को भेजा गया, ठीक है। नेक्स्ट है कि समानता की भावना, जातिगत भेदभाव का अभाव था, अस्पृश्यता के आधार पर जो भेदभाव किया जाता था वो उनका एक खंडन करते थे। सभी के मोक्ष के अधिकारी इनके द्वारा ये मान्यता थी, इस वजह से लोग इनके धर्म के प्रति आकर्षित हुए। नेक्स्ट क्या है कि संपन्न लोगों का संरक्षण, इन्होंने न सिर्फ निम्न जाति के लोगों को संरक्षण प्रदान किया बल्कि उच्च जाति के जो लोग थे उनको भी संरक्षण दिया है। तो शाक्य लिच्छवी संपन्न गणराज्य ने रुचि ली इसमें, ठीक है। ऐसा करने की वजह से कनिष्क हर्षवर्धन ने भी प्रचार प्रसार किया, ठीक है। तो इनके धर्म में सभी के प्रति दया भावना थी, करुणा थी। नेक्स्ट है कि बौद्ध बौद्ध संघ का खासा डाटा लिख दिया, इसमें से आप चार पांच पॉइंट ही लिखेंगे अगर फिफ्टी वर्ड्स में आता है तो, ठीक। इसके बाद इसका निष्कर्ष बना देंगे आप कि निष्कर्ष में क्या लिखेंगे आप कि तत्कालीन स्थिति में प्रतिस्पर्धी धर्मों के अभाव, सत्य, अहिंसा जैसे गुणों के कारण इस धर्म की लोकप्रियता बढ़ी। व बुद्ध व उनके अनुयायियों के प्रयत्नों से बहुत कम समय में ही बौद्ध धर्म का प्रसार भारत और विदेशों में तेजी से हुआ, ठीक है। इसको शॉर्ट भी कर सकते हैं थोड़ा, तो ये इसके ऊपर एक फाइव मार्कर बना दिया, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं इसके ऊपर क्वेश्चन क्या बनेगा। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बौद्ध धर्म की भारतीय संस्कृति को then, तो क्या क्या then थी उसके ऊपर बता देंगे, चार पांच पॉइंट लिख देंगे और उसके अंतर्गत एक एक दो दो पॉइंट लिख देंगे। तो देखते हैं कि स्टार्ट कैसे करेंगे। भारत में सर्वप्रथम बौद्ध धर्म ही एक सरल स्पष्ट जनप्रिय धर्म के रूप में फैला। इसमें वैदिक धर्म की तरह कर्मकांड, यज्ञ, जाति भेद न था। बौद्ध धर्म की देन अग्रलिखित है या अग्र प्रदर्शित है। इसमें पॉइंट वाइज लिखा हुआ है, देख लेते हैं। पहला आपने सामाजिक क्षेत्र लिखा तो सामाजिक क्षेत्र को अच्छे से आपने ब्लॉक बना करके दिखा दिया गया, ठीक है। तो उसे देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि किसके बारे में क्या लिखा हुआ है। तो सामाजिक क्षेत्र, धार्मिक, राजनीतिक, साहित्यिक, स्थापत्य कला, तो ऐसा आप अंडरलाइन कर सकते हैं। तो सामाजिक में आपको लिखना पड़ेगा कि समानता की शिक्षा, जाति प्रथा का विरोध किया, निम्न निम्न वर्गों में आत्मसम्मान और विश्वास बढ़ा, ठीक। नेक्स्ट है कि धार्मिक क्षेत्र में क्या किया, बुद्ध मूर्ति पूजा से हिंदू धर्म प्रभावित था, धार्मिक सहिष्णुता की शिक्षा दी थी। राजनीतिक क्षेत्र में देखते हैं कि अहिंसा के उपदेश से भारतीय नरेशों जैसे अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ था कलिंग के युद्ध में, तो राजनीतिक क्षेत्र में ये योगदान हो गया, ठीक है। पंचशील का जो समझौता हुआ है जैसा कि भारत और चीन के बीच में आज़ादी के बाद, तो वो भी एक इसके उदाहरण में डाल सकते हैं, ठीक। नेक्स्ट है कि साहित्यिक क्षेत्र में भारतीय इतिहास जानकारी के स्रोत के हिसाब से जातक कथा, त्रिपिटक, मिलिंद बनाओ। नेक्स्ट क्या है, स्थापत्य कला में क्या योगदान इनका, तो मंदिर, स्तूप, गुफा, चैत्य का निर्माण कराया गया। आपको पता है कि सांची का स्तूप बता सकते हैं आप, ऐसे उदयगिरी की गुफा बता सकते हैं, है ना। ऐसे एक एक दो दो एग्जाम्पल दे सकते हैं, जैसे उदाहरण लिखा हुआ है सांची, भरहुत, अशोक स्तंभ। नेक्स्ट है दार्शनिक क्षेत्र में क्या इन्होंने अपना योगदान दिया है कि बौद्ध विद्वान नागार्जुन का शून्यवाद व माध्यमिक दर्शन, ठीक है। सापेक्षता का सिद्धांत भी इन्होंने दिया था सबसे पहले नागार्जुन ने, जिन्हें भारत का आइंस्टीन बोला जाता है। नेक्स्ट है कि शिक्षा का क्षेत्र नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला विश्वविद्यालय का योगदान महत्वपूर्ण रहा है उसमें, क्योंकि ये बौद्ध धर्म की शिक्षा के महत्वपूर्ण केंद्र रहे थे।
इतना योगदान हो गया। उसके बाद आपको निष्कर्ष बना देना है कि भारतीय संस्कृति में बौद्ध धर्म का योगदान महत्वपूर्ण है। ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जिसमें बौद्ध धर्म अछूता रहा हो और बौद्ध धर्म की समस्त क्षेत्रों में then वर्तमान समाज के समक्ष उत्कृष्ट उदाहरण प्रस्तुत करता है। ठीक, ये हो गया इसका पर्टिकुलर पूरा। तो यहाँ पर आपने भारतीय संस्कृति को then पूरा कवर कर लिया। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं बौद्ध धर्म के पतन के कारण बताना है। ठीक, तो शुरुआत कैसे करेंगे देख लेते हैं। भारत में सातवीं शताब्दी तक, इतना सारा नहीं लिखना है आपको, थोड़ा सा ही लिख लेना है, लेकिन यहाँ पर आपको एक समझाने के तौर पर भी बताया जा रहा है। भारत में सातवीं शताब्दी तक बौद्ध धर्म की निरंतर प्रगति होती रही। तत्पश्चात उसमें क्रमिक पतन प्रारंभ हुआ तथा बारहवीं शताब्दी तक यह धर्म अपनी मूल भूमि से विलुप्त हो गया। बौद्ध धर्म के पतन हेतु विभिन्न कारण उत्तरदायी थे और यहाँ पे फ्लो चार्ट में बता दिया आंतरिक कारण और बाह्य कारण। ठीक, तो देख लेते हैं कि कौन से कौन से कारण इसमें आंतरिक थे और कौन से बाह्य थे। तो आंतरिक कारण में बता देंगे बौद्ध विहारों में अनैतिकता, संघ में विभेद, संप्रदाय विभाजन, जैसे संघ में महिलाओं का प्रवेश न होना पहले, ब्राह्मणों का विरोध, वेदांत दर्शन से वैदिक धर्म को बढ़ावा, अन्य धर्मों के अन्य धर्मों के तिरस्कार से लोगों में असंतोष बढ़ा। बाह्य कारण में बता सकते हैं कि हूणों के बाद भारत में लगातार हमले होते रहे। अरब, तुर्क, मुस्लिम आक्रांतों का आक्रमण हुआ, जिसमें कि इन्होंने क्या किया, विक्रमशिला विश्वविद्यालय हो चाहे तक्षशिला हो, नालंदा के विश्वविद्यालय का आग लगाना, या उनकी जो पांडुलिपियां थी, जो ग्रंथ थे बौद्ध धर्म के या हिंदू धर्म के जितने भी ग्रंथ थे सब जला दिए गए। बौद्ध विद्वानों संतों को खत्म कर दिया गया पूरी तरीके से। मुस्लिम आक्रांतों का यहाँ पर एक ही मकसद था कि भारत से धन दौलत लूटना और जो बौद्ध धर्म या जैन धर्म या हिंदू धर्म है उनके लोगों को मार डालना और और धर्मांतरण करना। ठीक, नेक्स्ट है इसके बाद कि अन्य कारण क्या है। अन्य कारण में आप बताएंगे कि भागवत धर्म का उदय, हिंदू धर्म में सुधार, कर्मकांडों का उदय, राजकीय संरक्षण का अंत, विदेशी आक्रमण, ये सब इसके अन्य कारण थे। तो कोई भी धर्म हो जिसका परिवर्तन लोगों को नकारात्मक संदेश दे उसका पतन होना निश्चित है। बौद्ध धर्म के पतन के साथ वैदिक धर्मों का प्रसार बढ़ा। तो ये मूल इनका जो मूल सिद्धांत था प्रारंभ में, वो उस सिद्धांत से भटक करके अन्य धर्मों के सिद्धांतों को पालन करने की कोशिश की और ये अपने स्वरूप में विकृति प्राप्त कर गया। इस वजह से ये पतन को प्राप्त हुआ। तो दोस्तों बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो आज का यहीं समाप्त होता है। इससे संबंधित जितने भी फाइव मार्कर बन सकते थे वो बता दिए गए। इसका नेक्स्ट टॉपिक आएगा इसका बौद्ध धर्म के बाद, ठीक है, उसे देखेंगे हम। Thank you so much for watching.